नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
17 सितंबर को Ranchi में लॉन्च होगी पीएम विश्वकर्मा योजना। पीएम विश्वकर्मा योजना की लॉन्चिंग को लेकर Ranchi में भी तैयारियां शुरू कर दी गई है। 17 सितंबर को पूरे देश में 70 स्थानों पर यह योजना लॉन्च की जाएगी। Ranchi और पूर्वी सिंहभूम में भी लॉन्चिंग होगी। इसे लेकर Ranchi के उपायुक्त ने बुधवार को अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक के दौरान उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने कहा है कि कारीगरों और श्रमिकों को प्रोत्साहन देने के लिए 17 सितंबर को पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की जाएगी। योजना के तहत लाभार्थियों को रियायती ब्याज दर पर कोलेटरल फ्री कारोबार विकास लोन के अलावा ई वाउचर या ई आर यू पी आई के माध्यम से टूल किट प्रोत्साहन के रूप में पंद्रह हजार रुपये मिलेंगे। मोराबादी स्थित आर्यभट्ट सभागार में होने वाले कार्यक्रम को लेकर उपायुक्त ने सभी संबंधित पदाधिकारियों को ससमय पूरी तैयारी करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बताया है कि स्कीम के लॉन्चिंग के साथ ही जिले में पोर्टल की शुरुआत कर दी जाएगी। उपायुक्त ने जिले में योग्य कारीगरों को चिन्हित कर उनका पंजीकरण करा योजना का लाभ दिलाने के निर्देश दिए हैं। Jharkhand में बढ़ रहा डेंगू का डंक, 950 पहुंची मरीजों की संख्या। Jharkhand में डेंगू और चिकुनगुनिया से संक्रमित की तादाद लगातार बढ़ रही है। गुरुवार शाम तक राज्य में डेंगू पीड़ितों की संख्या बढ़कर करीब 950 हो गई। बीते दो महीने में डेंगू और इससे मिले जुले लक्षणों से कम से कम एक दर्जन मरीजों की जान भी चली गई है। स्वास्थ्य विभाग ने डेंगू जैसे लक्षणों से मरने वाले मरीजों के नमूने एलिजा टेस्ट के लिए भेजा है। विभाग का कहना है कि राज्य में डेंगू की पॉजिटिविटी रेट चौदह फीसदी तक पहुंच गई है। राज्य के सरकारी अस्पतालों में बनाए गए डेंगू वार्ड लगभग फुल भी हो गए हैं। डेंगू संक्रमण के सबसे ज़्यादा मामले जमशेदपुर, पूर्वी सिंहभूम में है। जिले में अब तक कुल अड़तालीस सौ उनहत्तर सैंपल की जांच हुई है, जिसमें से छः सौ इक्यावन डेंगू पॉजिटिव मिले हैं। वर्तमान में दो सौ नब्बे मरीजों का इलाज शहर के विभिन्न अस्पतालों में भी चल रहा है। इसमें नौ की स्थिति गंभीर है, जिन्हें आईसीयू में भर्ती कराया गया। वहीं दो सौ इक्यासी मरीजों का इलाज सामान्य वार्डों में चल रहा है। इस जिले में डेंगू जैसे लक्षणों से कम से कम दस मरीजों की मौत भी हो गई है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग आधिकारिक तौर पर इनकी मौत की पुष्टि नहीं कर रहा है। 15 सितंबर को Ranchi आएंगे भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 15 सितंबर को Ranchi आएंगे। यहां से वे छत्तीसगढ़ के लिए भी रवाना हो जाएंगे। Ranchi एयरपोर्ट पर ही प्रदेश बीजेपी के कुछ नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे। बता दें, 15 सितंबर को भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा Ranchi आएंगे। Ranchi एयरपोर्ट से वो छत्तीसगढ़ के लिए रवाना होंगे। मिली जानकारी के अनुसार जेपी नड्डा छत्तीसगढ़ जाने के क्रम में Ranchi आ रहे हैं। एयरपोर्ट पर भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा प्रदेश बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं के साथ बातचीत करेंगे।
मिशन 2024 की तैयारी में जुटी बीजेपी के नेताओं के दौरे लगातार बढ़ रहे हैं। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के आने की मूल वजह की जानकारी अभी तक नहीं मिली है, लेकिन छत्तीसगढ़ जाने के क्रम में जेपी नड्डा Ranchi में रुकेंगे और भाजपा नेताओं से मुलाकात करेंगे। धनबाद में दस हजार रिश्वत लेते राजस्व कर्मचारी गिरफ्तार। धनबाद एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने गुरुवार को तोपचांची अंचल कार्यालय के राजस्व कर्मी सुशील कुमार सिन्हा को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते पकड़ा है। वह सिंहडीह गांव के शरद कुमार महतो से सड़क निर्माण में अधिग्रहित जमीन के मुआवजे के लिए बन रहे रिपोर्ट तैयार करने को लेकर घूस ले रहा था। फिलहाल एसीबी की टीम उससे पूछताछ कर रही है। बता दें, हरिहरपुर थाना क्षेत्र के सिंहडीह गांव के शरद कुमार ने बताया है कि सड़क निर्माण के लिए उसकी भूमि का अधिग्रहण हुआ था। मुआवजे के लिए एलआरडीसी कार्यालय ने जमीन के मालिक से संबंधित रिपोर्ट की भी मांग की थी। मैट्रिक और इंटर के पंजीयन में गड़बड़ी रोकने के लिए तीन स्तर पर होगी जांच। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने मैट्रिक, इंटर, नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा में त्रुटि रहित पंजीयन को लेकर दिशा निर्देश जारी किया है। जैक द्वारा इस संबंध में बुधवार को सभी डीईओ को पत्र भेजा गया। पंजीयन में कोई गड़बड़ी नहीं हो, इसके लिए तीन स्तर पर जांच की जाएगी। बता दें, जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि स्कूल और कॉलेजों में पंजीयन फॉर्म हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में भरा जाएगा। अब विद्यार्थियों के पंजीयन को लेकर जैक द्वारा पहले ऑनलाइन एक फॉर्मेट जारी किया जाएगा, जिसमें स्कूल स्तर से पहले विद्यार्थी के नामांकन पंजी के आधार पर सभी जानकारी भरी जाएगी। इसके लिए दस दिनों का समय दिया जाएगा। Jharkhand में 18 सितंबर तक बारिश। मौसम विभाग ने Jharkhand के दक्षिणी, पश्चिमी तथा मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा की संभावना जताई है। इसका मतलब यह है कि पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा के अलावा गुमला और लोहरदगा में भी बारिश होने के आसार हैं। बता दें, 15 सितंबर को कई जिलों में कहीं-कहीं बारिश और वज्रपात की आशंका है। इस दिन पश्चिमी तथा मध्य भागों में वर्षा होगी। वहीं 16 सितंबर को भी Jharkhand में मौसम ऐसा ही बना रहेगा। विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान Jharkhand में मानसून की गतिविधियां सामान्य रही है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने यह भी बताया है कि इसके बाद अगले दो दिन तक Jharkhand के अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव के संकेत नहीं दिख रहे। उन्होंने कहा है कि 18 सितंबर तक राजधानी में बारिश होती रहेगी। अबुआ आवास योजना के तहत Jharkhand के बेघरों को मिलेगा तीन कमरे का मकान और शौचालय। Jharkhand के ग्रामीण बेघरों को अबुआ आवास योजना से तीन कमरे का मकान मिलेगा। इसके लिए डिजाइन तैयार किया जा रहा है।
तीन कमरों और एक शौचालय का डिजाइन बन रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के समक्ष डिजाइन का प्रेजेंटेशन होगा। इसके बाद इसे फाइनल किया जाएगा। प्रारंभिक चरण में जो डिजाइन तैयार किए जा रहे हैं उसमें तीन कमरे के मकान के लिए दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये से तीन लाख रुपए तक प्रति यूनिट लागत आने का अनुमान लगाया गया है। यह लागत काफ़ी अधिक है। ऐसे में इस पर मंथन भी हो रहा है। चूँकि मुख्यमंत्री की शुरू से इच्छा है कि बेघरों को तीन कमरे का आवास दिया जाए। जमशेदपुर से राज्य स्तरीय प्रखंड स्वास्थ्य मेला शुरू। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर के मानगो स्थित गांधी मैदान से स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण तथा आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री बन्ना गुप्ता ने राज्य स्तरीय प्रखंड स्वास्थ्य मेला का दीप प्रज्वलित कर उद्घाटन किया। इस मौके पर मंत्री ने कहा है कि समाज के अंतिम पायदान पर रहने वाले व्यक्तियों तक स्वास्थ्य की सुविधा सरलता एवं सुगमता के साथ मुहैया कराने के लिए Jharkhand सरकार लगातार प्रयासरत है। प्रखंड स्तरीय स्वास्थ्य मेला का आयोजन उसी महत्वाकांक्षी पहल का एक माध्यम है। स्वास्थ्य मंत्री ने जमीनी स्तर पर कार्य करने वाले साहिया दीदियों के कार्यों की सराहना की तथा समाज के अंतिम पायदान पर खड़े स्वास्थ्यकर्मी को भी धन्यवाद दिया है। हरितालिका तीज व्रत 18 सितंबर को। हरितालिका तीज का व्रत महिलाएं अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए रखती है। हरितालिका तीज का व्रत इस बार 18 सितंबर सोमवार के दिन को रखा जाएगा। इस दिन माता पार्वती और भगवान शिव की पूजा की जाती है। बता दें, हरितालिका तीज का व्रत बहुत ही कठिन होता है। इसके नियमों का सही से पालन करना चाहिए। हर साल की तरह इस साल भी हरितालिका तीज के लिए महिलाओं ने काफ़ी तैयारियां कर ली है। ये व्रत हर सुहागिन महिलाओं के लिए काफ़ी अहम होता है। जेपीएससी परीक्षा गड़बड़ी में मांगा अभियोजन ब्यौरा। Jharkhand लोक सेवा आयोग की प्रथम और द्वितीय सिविल सेवा परीक्षा में गड़बड़ी मामले के आरोपियों के खिलाफ अभियोजन स्वीकृति पर हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने बुद्धदेव उरांव की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को यह बताने को कहा है कि अब तक कितने आरोपियों के खिलाफ अभियोजन की स्वीकृति दी गई और कितने आवेदन लंबित है। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा व जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सरकार को 5 अक्टूबर तक विस्तृत जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, सीबीआई से भी मांगी गई है रिपोर्ट। इस मामले में पिछली सुनवाई के दौरान अदालत ने सीबीआई को स्टेट रिपोर्ट्स दाखिल करने का निर्देश दिया था। पूर्व डीजीपी नीरज सिन्हा बने जेएसएससी अध्यक्ष। Jharkhand पुलिस के पूर्व डीजीपी नीरज सिन्हा को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। कार्मिक विभाग ने इस संबंध में गुरुवार को अधिसूचना जारी कर दी है। अधिसूचना के मुताबिक अध्यक्ष पद पर उनकी नियुक्ति 23 सितंबर से प्रभावी मानी जाएगी। वहीं नीरज सिन्हा की जन्मतिथि 8 जनवरी उन्नीस सौ बासठ है। ऐसे में वह Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग में पदभार ग्रहण करने की तिथि से अधिकतम पैंसठ साल की उम्र तक इस पद पर बने रहेंगे। वर्तमान अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी का कार्यकाल 22 सितंबर को समाप्त हो रहा है।
Cm Hemant की अर्जी पर आज हो सकती है सुनवाई। ईडी के समन के खिलाफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो सकती है। याचिका जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस बेला एम त्रिपाठी की अदालत में सूचीबद्ध है। ईडी ने सीएम को दो बार समन किया है। इसके खिलाफ हेमंत ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। वेतन समझौता को लेकर पाँच से हड़ताल करेंगे कोयला कर्मी। कोल इंडिया के अधिकारियों के रवैया के खिलाफ कोल इंडिया के 2.31 लाख श्रमिक पाँच से सात अक्टूबर तक हड़ताल पर रहेंगे। हड़ताल में कोल इंडिया की सभी अनुषांगिक कंपनियों समेत सिंगरेनी कोलियरीज कंपनी लिमिटेड के श्रमिक भी शामिल होंगे। इस दौरान कोयले का खनन, उठाव समेत सभी कार्य ठप रहेंगे, जिसका असर कोयले से जुड़ी इकाइयों पर पड़ सकता है। इधर ग्यारहवें वेतन समझौते के खिलाफ कोल इंडिया के अधिकारियों की कार्रवाई के मुद्दे पर गुरुवार को सीसीएल के दरभंगा हाउस में प्रमुख पाँच श्रमिक संगठनों ने प्रतिनिधियों की बैठक हुई। इसमें हड़ताल की रूपरेखा तय की गई है। 2012 में बहाल आरक्षण कोटि के दरोगा जांच के दायरे में। Jharkhand पुलिस में साल 2012 में आरक्षण कोटि में बहाल हुए सारे दरोगा और उसके समकक्ष रैंक के अफसर जांच के दायरे में आ गए हैं। वैसे अफसर जो आरक्षण कोटि में बहाल हुए हैं, उन सभी के निर्गत जाति व आवासीय प्रमाण पत्र का भौतिक सत्यापन किया जा रहा है। साथ ही भौतिक रूप से अस्थायी आवास के सत्यापन का काम भी चल रहा है। राज्य पुलिस मुख्यालय की डीआईजी कार्मिक ने इस संबंध में सभी जिलों के एसपी, रेंज डीआईजी, सभी पुलिस इकाइयों के डीआईजी को इस संबंध में पत्र भेजकर रिपोर्ट मांगी है, जिसके बाद राज्य भर में दरोगा रैंक के आरक्षण कोटि के बहाल हुए अफसरों के दस्तावेज व उनके अस्थायी आवास का भौतिक सत्यापन किया जा रहा है। कोरोना से मृत के परिजनों को मिलेगा मुआवजा। कोरोना संक्रमण से मारे गए Jharkhand के 131 लोगों के आश्रितों को पैंसठ लाख पचास हज़ार रुपये का भुगतान करने की स्वीकृति मिल गई है। राज्य के पाँच जिलों खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग, देवघर और पाकुड़ के प्रत्येक मृतक के परिवार को राज्य आपदा मोचन निधि फंड से पचास पचास हज़ार रुपये दिए जाएंगे। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा जारी निर्देश व गृह मंत्रालय आपदा प्रबंधन प्रभाग द्वारा जारी मद व मानदंड के परिप्रेक्ष्य में कोरोना से हुई मौत के निर्धारित पचास हजार रुपये आश्रितों को भुगतान के लिए जिलों से प्राप्त सूची के बाद स्वीकृति दी गई। जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार के निर्णय के अनुसार राशि आश्रितों के बैंक खाते में भेजी जाएगी। पांच राज्यों की पुलिस आज करेगी बैठक। देश के पांच राज्यों की पुलिस एक साथ शुक्रवार को Jharkhand पुलिस मुख्यालय में बैठक करेगी। बैठक में साइबर अपराध से लेकर नक्सली अभियान व खुफिया सूचनाओं के रियल टाइम शेयरिंग पर साझा रणनीति बनाएगी। बैठक में बिहार, बंगाल, उड़ीसा व छत्तीसगढ़ के अफसर मौजूद रहेंगे।
सुरक्षा मांग मामले में झामुमो ने बाबूलाल मरांडी से पूछा सवाल। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य और केंद्र सरकार से अपने राजनीतिक सलाहकार सुनील तिवारी की सुरक्षा की मांग की है। अब इसी मुद्दे को केंद्र में रखकर Jharkhand मुक्ति मोर्चा बाबूलाल मरांडी पर निशाना साध रही है। गुरुवार को पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में मीडिया से बात करते हुए झामुमो प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने पूछा है कि आखिरकार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष उस सुनील तिवारी की सुरक्षा की मांग क्यों कर रहे हैं, जो अपने घर पर एक बाल श्रमिक बच्ची के यौनाचार का आरोपी है और जेल से बेल पर छूटा है। धन्यवाद।